हाय गाइज़, ये डायरेक्टरेट जनरल CRPF का एक लेटर है 12 दिसंबर का, जिसमें बताया कि Online APAAR online annual performance assessment report of other rank of various cadre in CRPF guideline for intimation completion of online APAAR की Online APAAR भरा जाएगा अदर रैंक्स का। पहले क्या था कि एएसआई से ऊपर का जो था Online APAAR भरा जा रहा था, लेकिन अब अदर रैंक्स मतलब सीटी चाहे वो किसी भी कैडर का हो और head constable GD and ministerial का भी एक जनवरी से 2024 से ये लागू हो गया है कि सभी का अपार जो है Online भरा जाना है, जिसके लिए IT wing के द्वारा IT wing के द्वारा सेलो मॉड्यूल में अपार प्रोवाइड कर दिया गया है और जो जो जिस जिसको नॉमिनेट किया गया है उनको आइडिया भी दे दी गई हैं। तो आपको बताता हूँ कि कैसे आपको अपार क्रिएट करना है। वीडियो कंटिन्यू बने रहिएगा, अगर वीडियो स्किप कर दिया तो अपार आप Online नहीं भर पाओगे। तो प्लीज़ वीडियो को कंटिन्यू लास्ट तक देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा सबमिट सेव कैसे क्या करना है और फिर कैसे उस बंदे से पीपीएमएस के माध्यम से भरवाना है अपार। और इसमें लैंग्वेज वगैरह सब कुछ दिया हुआ है। इस वीडियो को कंटिन्यू देखिएगा, अगर वीडियो थोड़ा स्किप कर दोगे तो पता नहीं चलेगा कहाँ सेव बटन क्लिक कर दोगे आप और पता भी नहीं चलेगा कहाँ क्या कर दिया हमने, कहाँ डीएससी लगेगी, कहाँ कहाँ से प्रोसेस पूरा होगा और पूरा इसमें दिया गया है। तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को कंटिन्यू पूरा देखिएगा। Thank you और कंटिन्यू वीडियो पे बने रहिए।
सभी कंपनी राइटर ध्यान से सुने। अभी जो Online APAAR हो, चालू हो रहा है ये ओआरएस के लिए, उसके लिए सभी कंपनी राइटर को राइट्स दे दिया गया है। राइट्स में आईडी होगा उन कंसर्न जो कंपनी राइटर है उनका फोर्स नंबर और पासवर्ड सभी को बता दिया गया है। तो जैसे आप लोग वीपीएन से कनेक्ट करेंगे तो उसमें ये सारे ऑप्शन दिखेंगे आप लोगों को। उसके बाद ये अपार आईपीआर जो ऑप्शन होगा इसमें जाना पड़ेगा। यहाँ जाने के बाद यहाँ अपना फोर्स नंबर कंसर्न उसका फोर्स नंबर डाला जाएगा। तो जैसे मैं यहाँ अपना हेडक्वार्टर राइटर जगदीश सर का नंबर लेके मैं करता हूँ।
पासवर्ड डाल दिए, अभी कैप्चा डालेंगे। अब ये ओपन हो गया, इसको क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद यहाँ जैसे ये ऑप्शन आएगा क्रिएट अपार, क्रिएट अपार पे क्लिक करेंगे। इसमें तीन ऑप्शन दिखेंगे। ये क्रिएट न्यू, इस पे नहीं जाना है, ये क्रिएट न्यू ORS, इस पे फोर्स नंबर से सर्च करना है। जैसे मैं हेडक्वार्टर 198 बटालियन का किसी भी एक का नंबर डाल देता हूँ। फोर्स नंबर सर्च करने के बाद ये जो आ गया हवलदार जी परमील कुमार, ये जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर क्लिक करना है। ये ऑटोमेटिक फिल होके आएगा ये जो कॉलम्स है। उसके बाद यहाँ एक चीज़ है, अगर कोई किसी का एनआईसी क्रिएट करना है तो यहाँ से एनआईसी क्रिएट करना है, चेंज कर लेना है। जैसे जिसका मतलब रिपोर्टिंग अधिकारी के अंडर में तीन महीने से कम काम किया है तो उसके लिए एनआईसी क्रिएट करना है तो यहाँ से क्रिएट होगा, बाकी नहीं तो तीन महीने से अधिक है तो अपार में जाके अपार अपार ही रहने देना है, इस पर कोई चेंजेस नहीं करना है। असेसमेंट ईयर में बाईस तेईस ये चूज़ कर लेना है, क्लोज कर देना है। अब जैसे किसी का ट्रांसफ़र आउट चले गए हैं, उनका अगर मान लीजिए सात आठ दो हज़ार तेईस को गए हैं तो यहाँ सात आठ दो हज़ार तेईस ऐसे कर लेना है, तो ये चेंज हो जाएगा। अभी हम लोग इसका इकतीस बारह तक के हिसाब से देखेंगे। इकतीस बारह दो हज़ार तेईस हो गया जैसे थे। अभी इसमें जाके रिपोर्टिंग अधिकारी का एल्डर नंबर सर्च करना है। जैसे हेडक्वार्टर का मान लीजिए जो डीसी एडजुटेंट है उनके थ्रू ही अगर करता हूँ तो सिक्स, अभी जैसे डीसी एडजुटेंट राजकुमार मझलिया है तो उनका ये सिलेक्ट कर लिया नाम। अभी रिव्यूइंग ऑफिसर, रिव्यूइंग अथॉरिटी आ गया। ये, ये रिपोर्टिंग अधिकारी का नाम सिलेक्ट करने के बाद ये रिव्यूइंग अथॉरिटी, इसमें यूनिट का कमांडेंट का नाम जो रिव्यू करेगा, ये अपना श्री राजेश पांडे सर का नाम आ गया, ये सिलेक्ट कर लेंगे यहाँ से, ये आ गया। अभी इसमें ध्यान देने वाली बात जो है, ये सबसे पहले तो जब क्रिएट करेंगे ये जो पीरियड है, ये पीरियड और रिपोर्टिंग अधिकारी और रिव्यूइंग ऑफिसर, इन ती, ये, ये तीनों चीज़ का बड़े ध्यान से भरना। ये गलत हो गया तो प्रॉब्लम हो सकता है।
बाकी जैसे क्रिएट न्यू करेंगे तो इस पर ऐसे डायलॉग आएगा कि APAAR created successfully, okay कर देना। ये जो आ रहा है इसको ओके कर देना, कुछ नहीं है ये। अभी इसमें क्या करना है, जो ये सभी को पता है कि साइड व्यू का जो फोटो है ये अपलोड करना है। इसका जो साइज़ वगैरह वो एसओपी में ऑलरेडी बताया गया है, 150 के बी होगा। और ये होना है फोटो फ्रंट का, ये भी 150 के बी से नीचे ही होना है। ये ऑटोमेटिक फील्ड होके आएगा। इसमें जो ऑफिस यूनिट कंपनी है इसमें जैसे हम लोग भर देंगे H Q one ninety eight B N, ठीक है। ये सारे चीज़ सही आ गया, इसमें कोई चेंजेस नहीं है। डेट ऑफ प्रमोशन इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे क्वालिफिकेशन, क्वालिफिकेशन में मान लीजिए ट्वेल्थ, ट्वेल्थ कर दिया। उसके बाद ये टेक्निकल में, टेक्निकल अगर होगा तो ठीक है, नहीं तो एन ए कर देना। फिर एनी अदर में कुछ होगा तो ठीक है, नहीं तो एन ए कर देना। कैश रिवार्ड कुछ होगा तो डाल सकते हैं, नहीं तो एन ए कर देना। सेम पनिशमेंट में भी कुछ होगा तो डालिए, नहीं तो एन ए कर दीजिए। अभी ये जो कॉलम है ये बोल रहा है period of absence from duty training during the period under report. यहाँ इंडिविजुअल उस साल में पर्टिकुलर 2023 में कितना, कितने बार छुट्टी गया है उसका डिटेल डालना पड़ेगा। जैसे इंडिविजुअल मान लीजिए तीन बार छुट्टी गया था, एक पे लिखिए जैसे ट्वेंटी डेज ई एल ऐसे करके विद इफेक्ट फ्रॉम आगे लिख दीजिए। फिर नीचे दो नंबर करके फिफ्टीन डेज ई एल ऐसे करके लिख सकते हैं। अगर कोर्स में रहा तो वो भी लिख सकते हैं कि तीसरे नंबर पे डाल सकते हैं कि individual is on course with effect from इतना टू इतना कर सकते हैं। इसके बाद जैसे ये सारे चीज़ हो गया, इसको सेव कर लेना, ताकि आपने अभी तक जो डाटा भरे हैं वो सही सलामत रहे, उसका कोई लॉस्ट ना हो, डाटा लॉस्ट ना हो। इसलिए ये यहाँ तक भरने के बाद अपना सेव, सेव एज ड्राफ्ट कर लेना है। सेव एज ड्राफ्ट करने के बाद अपलोड डॉक्यूमेंट्स, ये ए एम ई अपलोड होगा यहाँ, ठीक है। आप पहले से अपने कंप्यूटर में स्कैन कर, कर लेंगे, चूज़ फाइल करके जहाँ भी आप रखेंगे उसको अपना चूज़ करके सिलेक्ट करके कर देना। ये पीडीएफ फाइल में ही होगा, दूसरे वर्ड में होगा तो नहीं चलेगा, पीडीएफ में ही करना पड़ेगा। तो पीडीएफ पहले से आप स्कैन कर लेंगे। पीडीएफ स्कैन करने के बाद इसको अपना जैसे करेंगे तो ये अपलोड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अपलोड हो जाएगा। अपलोड होने के बाद फिर एक बार सेव एज ड्राफ्ट कर दीजिए।
अब पहले ड्राफ्ट में सेव कर लीजिए, फिर उसके बाद आप यहाँ आ जा, आके वहाँ से सीधा आप कर सकते हैं, नहीं तो आप इस पे बाहर आके यहाँ पे क्लिक करके ये अदर रैंक्स पे जैसे मैंने ये क्रिएट किया हूँ, ये ड्राफ्ट मोड में है, सेव ड्राफ्ट मोड, सेव जो हमने किए थे वो ड्राफ्ट मोड में ही है अभी। यहाँ पे जो दो ऑप्शन दिख रहा है, ये तो है एडिट का। अगर किसी का गलती से कोई पीरियड वगैरह कुछ गलत हमने फीड कर दिया, कोई प्रॉब्लम हुआ, तो हम यहाँ से इसको सीधा डिलीट करके नए तरीके से शुरुआत से हम उसको क्रिएट कर सकते हैं। अगर सब कुछ ठीक है तो आप एडिट ऑप्शन पे जाके जहाँ से आपने ख़त्म किए थे वहाँ पे खुल जाएगा। तो आप दोबारा एक बार देख लीजिए इंडिविजुअल का जो है पीरियड, ये मेन जो है ये ही है, ये जो पीरियड है, रिपोर्टिंग अथॉरिटी, रिव्यूइंग अथॉरिटी, ये सारी चीज़ ध्यानपूर्वक भरे। ये सारे चीज़ जो जहाँ तक आपने भर रखे थे वो सारे चीज़ देखिए यहाँ तक मैंने भरा था, तो ये सारे चीज़ अभी भी उसी कंडीशन में है, डाटा लॉस्ट नहीं हुआ। तो सेव अपार ड्राफ्ट ये आप कर लेना समय समय पे ताकि आपका डाटा लॉस्ट ना हो। इसके बाद आप जब देखेंगे ये सारे डेटा सब कुछ सही है, सारे चेक कर लिए, चेक करने के बाद आप ये जो ऑप्शन है send to reporting authority, send to reporting authority पे क्लिक करेंगे, ठीक है, तो ऐसा एक डायलॉग बॉक्स आएगा, are you sure OTP will be sent on registered mobile number. अब ये मोबाइल नंबर होगा जो कंपनी कमांडर के पीआईएस डाटा में जो मोबाइल होगा, मोबाइल नंबर डाला होगा, डाला हुआ है, उसी पे ओटीपी जाएगा। तो हर बार जिस मतलब एक एक इंडिविजुअल का आप जैसे जैसे रिपोर्टिंग ऑफिसर के पास भेजेंगे तो भेजने से पहले कंफर्मेशन ओटीपी आएगा आपके पास, तो ओटीपी आप डालने डालने के बाद ही सबमिट करेंगे। तो ये जो आपका अपार होगा, पार्ट अपार, ये आपके कंपनी कमांडर जो होंगे रिपोर्टिंग ऑफिसर, उनके पास फॉरवर्ड होगा, ठीक है। फिर कंपनी कमांडर अपना वो अपना P P M S sorry APAAR वाला आईडी ओपन करके जैसे एसओएस का करते हैं वैसे ही सारे चीज़ चेक करके अपना रिमार्क्स वगैरह डाल के आगे रिव्यूइंग अथॉरिटी के पास फॉरवर्ड करेगा। जो रिपोर्टिंग अधिकारी वाला काम है वो एज it is SOS की तरह ही है, ठीक है, ओके। फिर आप यहाँ से ये भी दिखा देता हूँ एक बार, अगर किसी का गलती से कुछ क्रिएट हो गया तो आप ये जो क्रॉस साइन है इस पर आप क्लिक करेंगे, are you really want to delete APAAR, तो ओके करेंगे तो ये हट जाएगा। अभी देखिए मैंने उसको डिलीट कर दिया तो कुछ नहीं है, ठीक है। तो ये है प्रोसेस। इसके बावजूद भी अगर किसी को कोई प्रॉब्लम होता है feel free to contact any time. Okay, thank you.